अच्छा अच्छा अच्छा। ओके। सभी को मेरा नमस्कार। आज हम लोग एक दूसरे टॉपिक पर बात करने के लिए इकट्ठा हुए हैं। Psychological foundations of learning behaviourism okay दरअसल बात मैं लर्निंग पर करना चाह रही थी। लर्निंग पर वीडियो बनाना था मुझे इसलिए कि लर्निंग में मेरे बच्चों, मेरे स्टूडेंट्स के सिलेबस में है। लेकिन लर्निंग को शुरू करना इतना आसान नहीं है। लर्निंग के लिए मैंने सोचा लर्निंग को बिहेवियरिस्ट पर्सपेक्टिव से बताना है कि कनेक्टिविस्ट पर्सपेक्टिव से बना, बताना है कि कंस्ट्रक्टिविज्म के हिसाब से बताना है कि कॉग्निटिविज्म के हिसाब से बताना है। तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो रहा था मैटर तो इसलिए मैंने सोचा कि इसको वन बाय वन बात करते हैं। ओके तो वैसे जब हम लोग बुक्स में लर्निंग पढ़ते हैं या इवन मैं भी जब क्लास में लर्निंग पढ़ाना शुरू करती हूँ तो because हम लोग के पास टाइम इतना कम होता है और जब से सी बी सी एस आ गया तो हम लोग इतना हरी, इतने हरी मैनर में रहते हैं, इतनी तेज़ी में रहते हैं कि हमें लगता है कि हमें थोड़ा सा टाइम है, इसी में हमको कोर्स कंप्लीट करना है अपना, फिर हमको उनका असेसमेंट करना है और फिर हमको उनके मार्क्स देने हैं और फिर दूसरे असेसमेंट का टाइम आ जाता है है ना? हम उसको वहाँ से शुरू नहीं कर पाते हैं जहाँ से हमको एक्चुअली शुरू करना चाहिए। सिलेबस में जनरली क्या होता है? लर्निंग थियरीज थोड़ा सा लर्निंग का होता है learning concept definition etcetera and learning theory शुरू हो जाता है। तो लर्निंग को इतने पर्सपेक्टिव से बताने का समय नहीं होता है, ना ही किताबों में इस तरह से लर्निंग मिलती है। हमको लर्निंग की एक रटी रटाई डेफिनेशन सबको पता है ना कि change in behaviour, permanent change in behaviour, relatively enduring change in behaviour is called learning. ये जो लर्निंग की डेफिनेशन है वो किस पर्सपेक्टिव से दी गई है? क्या ये कंस्ट्रक्टिविज्म के हिसाब से है, कनेक्टिविज्म के हिसाब से है, कि कॉग्निटिविज्म ऐसा बोलता है या Behaviorism ऐसा बोलता है? इसलिए बेसिक हम Behaviorism से शुरू कर रहे हैं। और एक अभी मैं इसीलिए इसी स्लाइड पे हूँ, आगे नहीं बढ़ रही, कि Behaviorism जो है वो हम लोग, और फिर लर्निंग थियरीज हम कैसे पढ़ते पढ़ाते हैं कि उसमें लिखा रहता है कि बी एफ स्किनर, हम नहीं वहां से शुरू करेंगे, पैवलॉव है ना, क्लासिकल कंडीशनिंग पढ़ना है, ऑपरेंट कंडीशनिंग पढ़ना है, या हद से हद सोशल लर्निंग थियरी पढ़ना है। तो हम क्लासिकल कंडीशनिंग पढ़ने के लिए पैवलॉव से शुरू करते हैं, ऑपरेंट कंडीशनिंग के लिए बी एफ स्किनर से शुरू करते हैं। लेकिन बी एफ स्किनर बिहेवियरिस्ट थे और वो क्यों बिहेवियरिस्ट थे ये हम नहीं पढ़ पढ़ा पाते हैं क्लास में, because limitations होती हैं हमारे पास, थोड़े से टाइम पीरियड में हमको बहुत सारी चीज़ें कवर करनी होती हैं। लेकिन जब हम बैठ कर सोच रहे हैं कि कैसे बताएं, तब तो हम फ्री हैं ना, कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो जनरली स्टूडेंट्स नहीं जानते हैं, जनरली लोग नहीं जान रहे हैं, उसको बताया जाए तो बढ़िया रहेगा। ठीक है, तो एक कोशिश मैंने की है, बताइएगा आप कैसा रहा।
Behaviorism, ठीक है। तो सबसे पहली बात, Behaviorism है क्या? हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा फिलोसॉफिकल इनपुट आ जाएगा, because इज्म जब लग गया तो ये तो तब ये फिलोसॉफी का पार्ट हो गया ना। जैसे हम नेचुरलिज्म पढ़ते हैं, रियलिज्म पढ़ते हैं, आइडियलिज्म पढ़ते हैं, तो हम जनरली ध्यान ही नहीं देते और Behaviorism को ऐसे ही पढ़ जाते हैं और हम इस बात पर ध्यान नहीं जाता है कि ये एक फिलोसफी का पार्ट है, ये एक तरीके की फिलोसफी है। क्या है Behaviorism? अच्छा हाँ, एक बात और आपको बता दूँ, जन-, जानबूझकर मैंने स्लाइड को बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट रखा है और कंटेंट ज़्यादा रखा है, because content जो है वो इंपॉर्टेंट है और आपको पता होना चाहिए। जनरली ये बातें हम नहीं जान रहे होते हैं, इसलिए मैंने स्लाइड को सजाने पर ज़्यादा एम्फेसिस नहीं किया है और कंटेंट को जानबूझकर कम नहीं किया है, ठीक है। तो Behaviorism क्या है? Behaviorism और Behaviorism, अच्छा स्पेलिंग में यू का अंतर है, also called the learning perspective, है ना। ये एक अधिगम का परिप्रेक्ष्य है where any physical action is a behaviour, यानी कि व्यवहारवादी क्या कह रहे हैं कि कोई भी प्रकार का फिजिकल एक्शन हम करते हैं वो सब हमारा व्यवहार है। Is a philosophy of psychology. ये देखिए, हम लोग ये बात कर चुके हैं कि philosophy is the mother of all sciences और psychology, sorry, is a philosophy of psychology, मतलब ये साइकोलॉजी से निकला हुआ फिलोसफी है, बेस्ड ऑन द प्रोपोजिशन, किस पर बेस्ड है? That all things which organisms do, यानी कि वो सभी चीजें जो कोई ऑर्गेनिज्म करता है, जैसे कुछ भी, including acting, thinking and feeling, can मतलब किया जा सकता है, एंड शुड बी मतलब किया जाना चाहिए, क्या? रिगार्डेड एज बिहेवियर्स, यानी कि माना जा सकता है या माना जाना चाहिए, वो सब हमारे व्यवहार के अंतर्गत आता है। ये एक ऐसी फिलॉसफी है, किसकी फिलॉसफी है? साइकोलॉजी की है। किस पर बेस्ड है? कि हम जो कुछ भी करते हैं वो सब कुछ हमारा व्यवहार है। ये हमने विकीवर्सिटी से लिया है, ठीक है। फिर हम एक नॉर्मल डेफिनेशन हम विकी, विकीपीडिया, एनसाइक्लोपीडिया किसी से भी उठाएँ, वो कैसे डिफाइन करती है Behaviorism को? एन अप्रोच टू साइकोलॉजी, यानी एक उपागम है मनोविज्ञान का, सॉरी उपागम है मनोविज्ञान का जो कहता है फोकसिंग ऑन बिहेवियर, यानी कि वो व्यवहार पर केंद्रित है, व्यवहार पर मुख्य रूप से वो, अ, टिका हुआ है, फोकस करता है। डिनाइंग, स्वीकार करता है, किसको डिनाई करता है? Any independent significance to psychology focusing on behaviour, ठीक है। किसी भी अन्य इंडिपेंडेंट विशिष्ट चीज के लिए मना करता है, any independent significance for mind and assuming that behaviour is determined by the environment only, यानी वो ये मान के चलता है कि सिर्फ और सिर्फ वातावरण जो है वो सुनिश्चित करता है कि हमारा व्यवहार क्या होगा। ये तो हो गया Behaviorism।
अब कहाँ से Behaviorism शुरू हुआ, किन किन लोगों ने इसमें योगदान किया, क्या इसका इतिहास रहा है, और बहुत इंटरेस्टिंग इतिहास है और कई चीज़ें तो मुझे भी बहुत रिसेंटली पता चली है, तो I am so excited to share with you कि जो हम इतनी बाद में जाने वो आप बहुत जल्दी जान सकते हैं। क्यों? क्योंकि पढ़ने लिखने के लिए इतना मैटर अवेलेबल है, इतना मैटर है हम लोगों के पास ओ ई आर के फॉर्म में, अम, अ, जो क्रिएटिव कॉमन्स है उनके हिसाब से, जिनको, जिनको बहुत पढ़े लिखे लोगों ने, बहुत जानकार लोगों ने बनाकर डाल दिया है कि आप उसे पढ़िए, था है इतना कि हम पढ़ ही नहीं सकते, क्यों ना उसका हम लाभ उठाएँ। ठीक, तो वो क्या कह रहा है हिस्ट्री ऑफ Behaviorism में, इन द नाइनटीन हंड्रेड्स, हम लोग साइकोलॉजी का भी इतिहास पढ़ चुके हैं, तो सब कुछ ही उन्नीसवीं शताब्दी में ये सब कुछ हो रहा है। तो इन द नाइनटीन हंड्रेड्स यानी कि अट्ठारह सौ में जब ये चल रहा था, तो most prevalent way of looking at learning है ना, was viewed as a scientific approach, यानी कि उन्नीसवीं शताब्दी में ये हुआ कि लर्निंग को देखा गया तो किस हिसाब से देखा गया, एक साइंटिफिक अप्रोच के रूप में देखा जा, जाया जाने लगा। इन कंट्रास्ट टू, किसके विरोध में, किसके विपरीत, टू द इंट्रोस्पेक्टिव और साइको एनालिटिक व्यू ऑफ लर्निंग। आप लोगों ने इंट्रोस्पेक्शन पढ़ रखा है। इंट्रोस्पेक्शन क्या कहता था, इंट्रोस्पेक्शन, Behaviorism से पहले का है। वो कहते थे कि हम अपने मन के अंदर झांक के बता सकते हैं कि हम क्या, हमारा मतलब बिहेवियर का क्या, अ, सोर्स है, है ना। तो उसके बड़ा अच्छा कि ठीक है भाई, हम अपने बारे में बता सकते हैं, कोई और तो बता नहीं सकता हमारे मन में क्या है। लेकिन फिर उसके बाद इसका क्रिटिसिज्म ये आया कि इंट्रोस्पेक्शन हम तब करते हैं जब हमारा मन शांत हो चुका होता है ना। जब हम गुस्से में रहते हैं तब तो हम मन के अंदर नहीं झांक रहे होते हैं, तब तो हम सिर्फ गुस्से में रहते हैं। हम झांकते कब हैं, मतलब उसके बाद फॉलो अप कब लेते हैं उसका, जब हमारा मन शांत हो जाता है। यानी कि दोनों दशाएँ तो एक हैं ही नहीं, तो सही चीज कैसे निकल कर आएगी। ठीक है? और साइको एनालिटिक व्यू किसका है, फ्रायड का है। आप सभी जानते हैं सिगमंड फ्रायड की थियरी है साइको एनालिसिस, है ना। ये जो दो थियरीज मोस्ट प्रोमिनेंट उस वक्त चल रही थी, इस वक्त चल रही थी Behaviorism से पहले, इंट्रोस्पेक्शन और साइको एनालिसिस, इसके कंट्रास्ट में ये हमारी एक साइंटिफिक अप्रोच के रूप में डेवलप हुआ। ओके, फिर Behaviorism is linked with empiricism. Empiricism का मतलब आप जानते हैं, हम लोग जब केमिस्ट्री में पढ़ते थे तो होता था इंपीरिकल फॉर्मूला, मूलानुपाती सूत्र, है ना। मैं इसको इससे लिंक कर दे रही हूँ, मतलब जो हम इंद्रियों से अनुभव कर सकें, है ना, जिसको हम देख महसूस कर सकें, वो इंपीरिसिज्म पे लिंक करता है। विच स्ट्रेसेस, जो किस पर बल देता है, साइंटिफिक इंफॉर्मेशन, यानी कि जो हमारी इंफॉर्मेशन हो वो वैज्ञानिक होनी चाहिए, and observation rather than subject और मेटाफिजिकल रियलिटीज। सब्जेक्टिव रियलिटी का क्या मतलब कि आपका सब्जेक्ट उसमें इन्वॉल्व है, तो जो आपका सब्जेक्ट इन्वॉल्व है वो ऑब्जेक्टिव और साइंटिफिक तो हो ही नहीं सकता। और मेटाफिजिकल, मेटाफिजिकल का क्या मतलब, अधिभौतिकी ना, जो फिलोसॉफिकल चीजें जिसमें आ जाती हैं, है ना।
इन सब चीज, ये सारी चीजें ऑब्जेक्टिव नहीं है, साइंटिफिक नहीं है, लेकिन Behaviorism किससे लिंक्ड है? एम्पिरिसिज्म से रिलेटेड है, यानी कि जिसका आप सही सही आकलन कर सकते हैं। फिर Behaviorism was formally established with, अब अगर हम सिर्फ जे, अब मैं नाम लेने जा रही हूँ जॉन वॉटसन, अगर हम चाहें तो जॉन वॉटसन पे पूरा आधे घंटे का पैंतालीस मिनट का वीडियो बन सकता है, इतना कुछ इनके बारे में बताने के लिए। लेकिन बहुत सारी चीज़ों को अब करके मैंने एक साथ बताने की कोशिश की है तो कई चीज़ें छूट रही हैं, बहुत कोशिश करने के बावजूद भी, फिर भी कुछ मैंने जोड़ने की कोशिश की है इसमें। तो जो जॉन बी वॉटसन हैं उनका Behaviorism was formally establish with 1913 publication, यानी कि इन्होंने 1913 में पब्लिश कराया। क्या पब्लिश किया? क्लासिक पेपर। क्या पेपर का नाम है? नाम देखिए कितना बढ़िया है, जब से मैंने इसको पढ़ा है तब से मेरे दिमाग में घूम रहा है, Psychology as the Behaviourist views it, मनोविज्ञान जैसे कि व्यवहारवादी उसको देखता है। और ये इतना क्लासिक पेपर रहा कि often referred to as the Behaviourist manifesto, इसको Behaviorism का मैनिफेस्टो कह दिया गया। फिर और भी इन्होंने पब्लिश किया। क्यों पब्लिश किया? क्योंकि शुरुआत में जब आया होगा तो ऐसा थोड़ी है कि जो इंट्रोस्पेक्शन को मानने वाले हैं, जो सिगमंड फ्रायड के, अ, सहयोगी थे, उनके अनुयायी थे, उनको मानने वाले थे, वो तो उन्होंने सहर्ष तो स्वीकार नहीं कर लिया होगा कि हाँ सब बढ़िया, आप जो कह रहे हैं सब ठीक है, हम आपको एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो उन काम करते रहे, काम करते रहे। फिर 1919 में उन्होंने दूसरा पेपर पब्लिश किया, Psychology from the standpoint of a Behaviourist, एक व्यवहारवादी के दृष्टिकोण से साइकोलॉजी। फिर 1928 में दूसरा, तीसरा पब्लिश किया, Psychological Care of Infant and Child. मतलब क्रमशः वो काम करते रहे, पेपर निकालते रहे और धीरे धीरे, अ, Behaviorism के प्रति, अ, जो एक्सेप्टेंस थी वो पढ़े लिखे लोगों में, एकेडमिक साइकोलॉजिस्ट में, एजुकेशनिस्ट में, फिलोसोफर्स में बढ़ने लगी। तो अब एक चीज यहाँ पे नहीं लिखी है मैंने, जॉन बी वॉटसन को ही बिहेवियरिस्ट, Behaviorism का, अ, फादर मानते हैं, फाउंडर मानते हैं। ओके, क्यों? क्योंकि इतना सब कुछ काम इन्होंने किया सबसे पहले पहले, और इन्हीं के शब्दों में, वॉटसन साहब के शब्दों में ही अगर हम Behaviorism को डिफाइन करना चाहें तो क्या होगा? प्योरली ऑब्जेक्टिव एक्सपेरिमेंटल ब्रांच। देखिए क्यों? क्योंकि वो पूरा इसको बोल रहे हैं कि साइंटिफिक है, ऑब्जेक्टिव है, प्योरली ऑब्जेक्टिव एक्सपेरिमेंटल ब्रांच। जैसे कि आप साइंस में एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं और फिर उसका प्रेडिक्शन कर लेते हैं, उसका जनरलाइजेशन कर लेते हैं, वैसे ही आप साइकोलॉजी में भी कर सकते हैं। ठीक है। Experimental branch of natural science that recognizes no dividing line between man and brute. Okay, ये Behaviorism की definition in the words of Watson, who was considered, who is considered as father of Behaviorism. Okay, got it?
Then types of behaviourism, ये जो टॉपिक है ये मैंने कभी पढ़ा ही नहीं किसी एजुकेशनल साइकोलॉजी की बुक में। क्यों? क्योंकि ज़रूरत ही नहीं पड़ती, वो बिहेवियरिज्म रखते ही नहीं है अपने सिलेबस में। वो शुरू करते हैं पावलोव से, वो शुरू करते हैं लर्निंग से। बिहेवियरिज्म के बारे में चूंकि बात नहीं होती तो इसलिए हम इसको नहीं जानते और पढ़ते पढ़ाते हैं। बिहेवियरिज्म जो है वो तीन टाइप का है, मैंने बहुत थोड़ा लिया है, सिर्फ इतना जानिए, लेकिन एटलीस्ट हमको पता होना चाहिए। मेथोडोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल और एनालिटिकल। ओके, जो मेथोडोलॉजिकल है वो क्या है? Normative theory about the scientific conduct of psychology and has its roots in positivism. Sorry, कह रहे हैं कि जो मेथोडोलॉजिकल बिहेवियरिज्म है वो एक नॉर्मेटिव थियरी है। नॉर्मेटिव का मतलब नॉर्म से जुड़ा है। नॉर्म से मतलब क्या है कि what should be, वो मतलब क्या होना चाहिए, सॉरी क्या होना चाहिए। तो normative theory about the scientific conduct of psychology and has its roots in positivism, यानी कि ये मनोविज्ञान का साइंटिफिक कंडक्ट का एक नॉर्मेटिव थियरी है कि किस प्रकार से होना चाहिए और इसकी जड़ें कहाँ हैं, हमको पॉजिटिविज्म से मिलती है। अब हम पॉजिटिविज्म में नहीं जाएंगे, नॉर्मेटिव थियरी में नहीं जाएंगे, क्यों? क्योंकि तब हम अपने पथ से भटक जाएंगे और बहुत बड़ा हो जाएगा, लंबा हो जाएगा वीडियो, बोझिल हो जाएगा, इसलिए हम इसको जल्दी से शॉर्ट क्विक रिव्यू करते हैं इसका। हम्म, पॉजिटिविज्म एक अलग है, पूरा उस पर बातचीत की जा सकती है। फिर साइकोलॉजिकल बिहेवियरिज्म, साइकोलॉजिकल बिहेवियरिज्म क्या कहता है? It is a research programme within psychology. एक छोटे से मैं बता दिया, वैसे आपको इसके बारे में भी बहुत सारा लिटरेचर मिल जाएगा अगर आप ढूंढेंगे तो। Research programme within psychology का मतलब कि किस तरह से लर्निंग हो रही है, लर्निंग को कैसे बढ़िया किया जा सकता है, बिहेवियर पे कौन-कौन सी चीज़ें मतलब उसको इफेक्ट करती हैं, ये सारा रिसर्च प्रोग्राम जो चल रहा है वो किसके अंतर्गत चल रहा है, साइकोलॉजिकल बिहेवियरिज्म के का हिस्सा है। और इसकी जड़ें कहाँ से मिलती हैं, कहाँ से जुड़ी हुई हैं, क्लासिकल एसोसिएशनिज्म। जब आप कंडीशनिंग पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि एसोसिएशनिज्म और कंडीशनिंग का क्या संबंध है, क्या रिश्ता है, क्या अंतर संबंध है परस्पर। ओके, देन एनालिटिकल। हम लोग जितना भी बिहेवियरिस्ट को पढ़ रहे हैं, बिहेवियरिज्म को पढ़ रहे हैं, वो हम सब साइकोलॉजिकल बिहेवियरिज्म ही पढ़ रहे हैं। मेथोडोलॉजिकल और एनालिटिकल हम एजुकेशनल साइकोलॉजी में नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन हम सिर्फ नाम जान रहे हैं यहाँ पे। और एनालिटिकल में क्या है, it is the theory within philosophy about the meaning और सीमेंटिक्स ऑफ मेंटल टर्म्स और concepts and has its roots in logical positivism. यानी कि मेथोडोलॉजिकल और एनालिटिकल जो है वो पॉजिटिविज्म से अपना रूट्स उसकी निकली हुई हैं और साइकोलॉजिकल की क्लासिकल एसोसिएशनिज्म से निकली हुई है। ओके, मतलब ये किस पे ज़्यादा एम्फेसिस करता है? मीनिंग, उसका सीमेंटिक क्या है, उसका अर्थ क्या है, मेंटल टर्म्स, कंसेप्ट्स, इस पर ये फोकस करती है। फिर एक और ख़ास बात, हम कई बार जाते हैं कि स्किनर जो है वो रेडिकल बिहेवियरिस्ट हैं और जो आपके पावलोव हैं वो नहीं हैं। हम कई बार हमने इस बात पे बारे में ध्यान नहीं देते हैं कि क्या मूल अंतर है रेडिकल Behaviorism में और साइकोलॉजिकल Behaviorism में, या रेडिकल Behaviorism कैसे अलग है। तो ये मान लीजिए कि ये जो रेडिकल Behaviorism है वो सब कुछ अपने में समाहित किया हुआ है, वो उसमें मेथोडोलॉजिकल भी है, साइकोलॉजिकल भी है और एनालिटिकल भी है। और जबकि हम मेनली जो साइकोलॉजिस्ट पढ़ते हैं वो साइकोलॉजिकल पढ़ते हैं, यानी कि मेथोडोलॉजिकल और एनालिटिकल के बारे में वो नहीं बात कर रहे हैं। अब इस पे जाएँगे तो फिर हम बहुत अ, अ, लंबा हो जाएगा, लेकिन फिर भी क्योंकि स्किनर को बताने के लिए एक वीडियो भी कम है, स्किनर ने इतना कुछ काम कर रखा है। तो स्किनर को रेडिकल Behaviorism क्यों क्यों हम अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो बताएँ कि ये चूँकि कह रहे हैं ना कि जो लर्निंग है वो सिर्फ एनवायरनमेंट है और एनवायरनमेंट का उस पर इम्पैक्ट है और आपके mood theory, sorry mood, emotions, feelings, cognition का कोई रोल नहीं है। लेकिन स्किनर इससे थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं और वो कहते हैं नहीं नहीं, सिर्फ एनवायरनमेंट नहीं है बल्कि आपका इंटरनल भी उसमें इनपुट देता है अपना आपके बिहेवियर में। ठीक, तो ये हम बाद में जब स्किनर को डिटेल में पढ़ेंगे तो हम इस पर बात करेंगे। अब आता है टाइमलाइन ऑफ डेवलपमेंट, मतलब कैसे Behaviorism जो है वो व्यवहारवाद के कैसे उसने ये शेप लिया, कैसे वो डेवलप हुआ। तो इसमें बहुत कुछ मैंने लिखा है लेकिन बहुत कुछ अभी भी छूट गया, नहीं तो यही चल जाएगा टाइमलाइन ऑफ डेवलपमेंट में ही आप बताते चलिए इतना कुछ बताने के लिए। फिर भी मोटा मोटा अगर हम देखें तो अट्ठारह में इवान केनोव्स ने एक काम किया, एक लेक्चर, एक आर्टिकल पब्लिश किया, क्या? रिफ्लेक्सेस ऑफ the brain. सोचिए वो अठारह ईस्वी में ये सब सोच रहे थे। मैं तो जब पढ़ती हूँ किसी चीज़ की हिस्ट्री तो मैं इसी सबसे बहुत मतलब एकदम रोमांचित हो जाती हूँ। मुझे लगता है कि अट्ठारह में ये सब चल रहा था और अभी हम लोग 2021 में और तब भी हम चीज़ों को बेहतर तरीके से नहीं समझते, ना हम इस तरह से सोचने की कोशिश करते हैं कि ये ऐसी ऐसा क्यों है। इसीलिए कहा जाता है कि हमको अपनी टीचिंग लर्निंग में क्यूरियोसिटी को डेवलप करना है अपने स्टूडेंट्स के बीच में, उनकी क्रिएटिविटी को डेवलप करना है ताकि क्यों का प्रश्न उनके दिमाग में कौंधता रहे। जब तक हम क्यों नहीं सोचेंगे तब तक कुछ नया नहीं निकल कर आएगा। हम्म। तो Reflexes of the Brain was published introducing the concept of inhibitory responses in the CNS, central nervous system. ये N भी कैपिटल होना चाहिए जब C S capital. Okay, तो अठारह में इन्होंने कुछ ऐसी बात की कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, उसमें कुछ रिफ्लेक्सेस कैसे होते हैं ब्रेन के, कैसे निकल कर आते हैं। उसके बाद 1900 में इवान पावलोव जो थे वो अदर रिफ्लेक्सेस पे काम कर रहे थे, सेलाइवरी रिस्पॉन्स। सबको पता है, नहीं है तो जान लीजिए कि जो पावलोव साहब हैं he was not a psychologist, वो कोई साइकोलॉजी का प्रिंसिपल निकालने का एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहे थे, बल्कि वो तो फिजियोलॉजिस्ट थे और वो तो सिर्फ ये चेक करना चाह रहे थे कि कितने अमाउंट का सलाइवा सिक्रीट हो रहा है या वो उसमें क्या-क्या कम ज़्यादा है, जो भी उनके उन्होंने अपनी अजम्पशंस ली हों, वो बिल्कुल भी साइकोलॉजी से रिलेटेड इंसान नहीं थे। तो बाई प्रोडक्ट निकल कर आ गया इसका कि लर्निंग और क्लासिकल कंडीशनिंग इनका, इनकी जो थियरी हो गई और ये फ़ेमस हो गए विश्वविख्यात। तो ये काम 1900 में हुआ। फिर उसके बाद क्या हुआ? 1913 में जॉन वॉटसन साहब अपना पेपर पब्लिश करते हैं, जिसकी भी पीछे बात की थी psychology as a behaviourist views it मनोविज्ञान जैसे कि उसको एक व्यवहारवादी देखता है। फिर 1920 में क्या हुआ? Watson and assistant Rosalie Rayner conducted the famous Little Albert experiment. Little Albert experiment को मतलब बहुत फ़ेमस एक्सपेरिमेंट रहा है साइकोलॉजी और एजुकेशनल साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स इसको जानते हैं। और 1920 ईस्वी में इन्होंने किया और एक बात खास इसमें बताने वाली ये है कि अब अगर ये एक्सपेरिमेंट करना चाहते तो नहीं कर सकते because कि उसमें वो क्या कर रहे थे, वो ये भय को चेक कर रहे थे कि किस किस ऑब्जेक्ट को दिखाने से बच्चा डरता है। लिटिल एल्बर्ट है ना, छोटा बालक है तो एल्बर्ट है। अब तो मान हानि हो जाएगी ना, वो उस पर मानवाधिकार आयोग और ये सब बैठ जाएँगे कि आप बच्चे को इस तरह से नहीं डरा सकते, लेकिन तब ये सारी संस्थाएँ नहीं थी। Thanks to मतलब वॉटसन साहब धन्यवाद ज्ञापित करेंगे कि ये वो संस्थाएँ नहीं थी, करते अगर होते तो कि वो ये एक्सपेरिमेंट कर पाए और उन्होंने जो भी जो भी कंक्लूजन Behaviorism के पक्ष में निकाले। फिर उन्नीस में क्लार्क हल साहब निकाल रहे हैं क्या? प्रिंसिपल्स ऑफ़ बिहेवियर 1948 में बी एफ़ स्किनर पब्लिश कर रहे हैं क्या? वॉल्डेन इनकी बुक का नाम है इन विच ही डिस्क्राइब्ड वो डिस्क्राइब करते हैं utopian society founded upon behaviourist principles वो एक ऐसी सोसाइटी की कल्पना करते हैं जहाँ पे व्यवहारवादी सिद्धांतों के हिसाब से समाज की स्थापना हुई है। फिर 1959 में नोम चोम्स्की, अब नोम चोम्स्की का नाम यहाँ पे दूसरी बार लिया गया, वरना हम लोग एजुकेशनल साइकोलॉजी में साइकोलॉजी में नोम चोम्स्की को सिर्फ़ लैंग्वेज डेवलपमेंट में पढ़ते हैं, उसके अलावा हम इनको कहीं पढ़ते नहीं। तो इन्होंने अपना पब्लिश इस क्रिटिसिज्म, ये आलोचना कर रहे हैं किसकी, स्किनर की व्यवहारवाद की, और इसके लिए इन्होंने क्या निकाला अपना article review of verbal behaviour. तो ये भी एक खास डेवलपमेंट का हिस्सा है। और फिर 1971 में बी एफ़ स्किनर साहब की बुक आती है beyond freedom and dignity, in which he argued that free will is an illusion. अब फ्री will की एक बार और बात करेंगे लास्ट में, सॉरी हाँ, that free will is an illusion. तो ये इतना मेन मेन, इसके बीच में भी बहुत सारे और आ सकते हैं, लेकिन मैंने इसको इतने पे ही डिलिमिट कर दिया। ओके, फिर आते हैं हम लर्निंग पे। देखिए लर्निंग से आने से पहले हमको इतना कुछ जानना पड़ा। एकदम हम लर्निंग को यहाँ से भी शुरू कर सकते थे, पहली स्लाइड लर्निंग, और तब भी हमारा काम चल जाता, पर इतना बैकग्राउंड आपके लिए जरूरी था। तो अकॉर्डिंग टू बिहेवियरिस्ट, अब हम जब लर्निंग की बात करेंगे तो हम ये नहीं कहेंगे learning is and that. According to behaviourist, व्यवहारवादियों के अनुसार अधिगम क्या है? व्यवहारवादियों के अनुसार क्या है अधिगम? Learning is dependent on a person's interactions with their external environment. यानी कि लर्निंग किस पर डिपेंड करती है? एक व्यक्ति का जो अंतर संबंध चल रहा है, इंटरैक्शन चल रहा है, किसके साथ? उसके बाह्य वातावरण के संग। यानी कि हमारा बाह्य वातावरण से जो भी इंटरैक्शन है वही जिम्मेदार होता है हमारे अधिगम के लिए। हम्म एज पीपल एक्सपीरियंस, क्यों? क्योंकि लोग अनुभव करते हैं। क्या अनुभव करते हैं? कॉन्सिक्वेंसेस, परिणाम अनुभव करते हैं from their interactions with the environment. यानी कि जब हम वातावरण से इंटरेक्शन करते हैं तो हमको कोई कॉन्सिक्वेंस मिलता है, उसका उसका कोई हमको परिणाम मिलता है और उसी के हिसाब से हम अपने बिहेवियर को मॉडिफाई करते हैं। They modify their behaviours in relation to those consequences, यानी कि वो जो हमको उसका परिणाम मिलता है उसके हिसाब से हम अपने बिहेवियर को मॉडिफाई कर लेते हैं। ये बहुत आसान है, आगे फिर और समझने को मिलेगा। Learning is influenced by associations between behaviour and consequences. मतलब लर्निंग किससे प्रभावित होती है, अधिगम हमारा किससे प्रभावित होता है, वो जो संबंध बने। देखिए एसोसिएशन आ गया ना, अभी कहा जा रहा था ना कि साइकोलॉजिकल Behaviorism जो है वो क्लासिकल एसोसिएशनिज्म से अपना उसने जड़ें ली हैं। तो एसोसिएशन, किसका एसोसिएशन? बिहेवियर और कॉन्सिक्वेंसेस का, यानी कि व्यवहार और जो उस व्यवहार को करने पर हमको परिणाम मिलता है उसका जो संबंध है वही अधिगम को प्रभावित करता है। और बिहेवियर थियरिस्ट्स डिफाइन, ये वाले लोग, ये व्यवहारवाद को मानने वाले, ये अधिगम को कैसे डिफाइन करते हैं? एज नथिंग मोर, मतलब इससे ज्यादा है ही नहीं लर्निंग, किससे ज्यादा? एक्विजिशन ऑफ न्यू बिहेवियर, कि हमने एक नया व्यवहार सीख लिया। और कैसे सीखा? बेस्ड ऑन इन्वायरमेंटल कंडीशंस, यानी कि जो हमारी वातावरण की दशाएँ थी उन पर आधारित हमने अगर किसी नए व्यवहार को अधिग्रहित कर लिया है वही क्या हो जाएगा? लर्निंग हो जाएगी। हम्म, फिर behaviour psychology is a theory of learning. अगर हम बिहेवियर साइकोलॉजी की बात करें तो ये एक अधिगम का सिद्धांत है जो किस आइडिया पे बेस्ड है? Based on the idea that all behaviours are acquired through conditioning, यानी कि जितना भी आपका व्यवहार है वो कंडीशनिंग के थ्रू एक्वायर किया जाता है। ये कंडीशनिंग टर्म्स बहुत पॉपुलर है Behaviorism में। कंडीशनिंग क्या है? Conditioning occurs through interaction with environment. जब हम अपने वातावरण से इंटरेक्शन करते हैं तो हमको किसी ना किसी प्रकार की कंडीशनिंग हो जाती है, हम उसके लिए कंडीशनड हो जाते हैं कि हम उसी दशा में व्यवहार करेंगे। फिर Behaviorists believe that our responses to environmental stimuli shape our actions. तो जितने भी व्यवहारवादी हैं वो क्या मानते हैं? ये विश्वास करते हैं कि जो हमारे अनुक्रियाएं हैं वो इन्वायरमेंटल स्टिमुलाई, यानी कि एनवायरनमेंट जो है वो हमको कोई स्टिमुलस देता है, उसके प्रति जो हम रिस्पॉन्स करते हैं वही हमारे एक्शंस को शेप देता है, मतलब वही सुनिश्चित करता है कि हम क्या एक्शन करेंगे। और इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में क्या कह सकते हैं? Behaviour is determined by others rather than by our own free will. अभी फ्री will की बात हो रही थी ना, यानी कि हम अपनी इच्छा से तो कुछ कर ही नहीं रहे हैं। क्यों? क्योंकि एनवायरनमेंट तय कर रहा है, कंडीशनिंग तय कर रही है, कॉन्सिक्वेंसेस तय कर रहे हैं। तो ये कहा जा सकता है बिहेवियरिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से लर्निंग के लिए कि behaviour is determined by others, यानी हमारा व्यवहार दूसरों के द्वारा सुनिश्चित किया जाता है, ना कि हमारी अपनी इच्छा से।
अच्छा नोटेबल बिहेवियरिस्ट्स है ना? वो लोग, वो व्यवहारवादी जिनको, जिन्होंने ऐसा उल्लेखनीय काम किया जिसके लिए हमको उनको नोट करना ज़रूरी है, क्रेडिट देना ज़रूरी है, जानना पढ़ना ज़रूरी है। कौन कौन इवान पैवलॉव, ठीक है? सब लोग क्लासिकल कंडीशनिंग पढ़ के आए हैं या पढ़ेंगे आगे। फिर एडवर्ड थॉर्नडाइक एडवर्ड थॉर्नडाइक ने देखिए इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग दी थी जिसको लॉ ऑफ़ इफ़ेक्ट के नाम से भी जानते हैं और यही लॉ ऑफ़ इफ़ेक्ट से क्लू लेके स्किनर साहब ने अपनी ऑपरेंट कंडीशनिंग दी। यानी ऑपरेंट कंडीशनिंग को क्लू इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग से ही मिला है। हम्म, ये बात अक्सर हम लोग भूल जाते हैं। फिर क्लार्क हल उन्होंने दी थी अपनी theory drive reduction theory. Drive reduction theory भी Education के बच्चे पढ़ते हैं। गुथरी की कंटिग्यूटी थियरी भी कहीं कहीं पढ़ी जाती है कहीं कहीं कोर्स में नहीं होता है, लेकिन आपका ये क्लासिकल कंडीशनिंग हो गया, थॉर्नडाइक हो गया, हल हो गया, ये सब बच्चे पढ़ते हैं। टॉलमैन टॉलमैन की साइन लर्निंग थियरी जिसको पर्पसिव Behaviorism के भी कहते हैं। कार्ल रोजर्स कार्ल रोजर्स की ह्यूमनिस्टिक थियरी जिसमें उन्होंने सेल्फ पे बहुत एम्फेसिस किया है। स्किनर की ऑपरेंट कंडीशनिंग पढ़ना ही पढ़ना है, जैसे ही पेवलॉव की क्लासिकल कंडीशनिंग के बाद बिहेवियर सॉरी स्किनर की ऑपरेंट कंडीशनिंग पढ़ी पढ़ाई जाती है। और सॉरी हाँ अल्बर्ट बंडूरा बंडूरा का की सोशल लर्निंग थ्योरी का एक वीडियो हम पहले भी डाल चुके हैं, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। अल्बर्ट बंडूरा की सोशल लर्निंग थियरी, इसको कहीं कहीं ऑब्जर्वेशनल लर्निंग थियरी भी कहते हैं। इतने लोगों ने तो ऐसा काम किया जिसके बारे में इनको पढ़ना पढ़ाना जरूरी है। इन्होंने उल्लेखनीय योगदान Behaviorism के क्षेत्र में किया है। इनको देखिए मैंने टाइमलाइन के हिसाब से लगाया, अठारह सौ उनचास, अठारह सौ चौहत्तर, अठारह सौ चौरासी। और सबसे खास और इंटरेस्टिंग बात कि मुझे अल्बर्ट बंडूरा साहब की डेथ का ईयर नहीं मिला। I think he is alive still because 2020 तक का तो दिखा रहा है उनका अलाइव। गॉड ब्लेस हिम। ठीक, अच्छा, बिहेवियरिस्ट टीचिंग स्ट्रेटजीज कि अगर हम बिहेवियरिस्ट हैं, Behaviorism को मानने वाले हैं, तो हमारी टीचिंग की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए क्लास में। देखिए सब हम लोग फॉलो करते हैं तो सोच ही सकते हैं आपकी Behaviorism का कितना इम्पैक्ट हमारे क्लासरूम टीचिंग लर्निंग पे। ड्रिल, क्यों ड्रिल? क्योंकि जब आप थॉर्नडाइक पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे कि वो कहता है लॉ ऑफ प्रैक्टिस, है ना। और हम कोटेशन भी जानते हैं क्या, practice makes a man perfect. और हम सब लोग जानते हैं कि प्रूवन है, हम जितना ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं उतना बढ़िया हम होते जाते हैं। तो ड्रिल कराइए, अभ्यास कार्य, अभ्यास कार्य, अभ्यास कार्य, अभ्यास कार्य, ये काम हम सब लोग बार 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 करेंगे यही काम, तो हम एकदम उसमें मास्टरी हमको हो जाएगी। तो ड्रिल जो है वो हमको Behaviorism से ही मिला है।
क्वेश्चन एंड आंसर क्यों क्वेश्चन एंड आंसर क्वेश्चन क्या काम करेगा? स्टिमुलस का एनवायरमेंटल स्टिमुलस का काम करेगा। अगर आपसे क्लास में टीचर कोई क्वेश्चन पूछता है तो आपको स्टिमुलस ही तो देता है ना कि अरे भाई बहुत बातचीत हो रही है क्लास में तो वो कह देगा कि चलो चलो अच्छा इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। तो सब लोग को स्टिमुलस मिल गया कि अरे इसका आंसर करना है तो सब अपनी बातचीत बंद कर देंगे और सोचने में पड़ जाएँगे कि इसका क्या जवाब देना है। तो जो हम आंसर देंगे वो क्या होगा? रिस्पॉन्स। फिर उसका कॉन्सिक्वेंस अगर आपने बढ़िया बताया है आप वाह वाही हो जाएगी, आपको रीइंफोर्समेंट मिल जाएगा और आप ये सीख जाएँगे कि कक्षा में प्रश्न पूछे जाने पर आपको उचित उत्तर देना है या उचित उत्तर देने पर पुनर्बलन मिलता है। हम्म फिर गाइडेड प्रैक्टिस, ये भी ड्रिल से मिलता जुलता है। रेगुलर रिव्यू है ना, रेगुलर रिव्यू ये इसका मतलब थोड़ा बहुत फीडबैक से है कि हमको रेगुलरली उनको रिव्यू करना है। देखिए हमको इमीडिएट फीडबैक मिलता है तो हमको बहुत मजा आती है, लेकिन अगर फीडबैक बहुत दिनों बाद मिलता है तो फिर वो अपना मजा खो देता है। जैसे कि हम जब गूगल फॉर्म भरते हैं ना, क्विज, जैसे ही हम उसको सबमिट करते हैं तुरंत हमको उसका आंसर मिल जाता है, तुरंत हमको स्कोर पता चल जाता है और हम चेक भी कर लेते हैं कि हम कहाँ सही थे कहाँ गलत, तो बहुत बढ़िया लगता है। लेकिन अगर हम थ्योरी का लिख कर और जमा करते हैं और फिर वो बहुत दिनों बाद उसका आंसर शीट आती है तो हम उसमें बहुत एक्साइटेड नहीं होते हैं कि हमने क्या, बस हमको फीडबैक भी नहीं मिलता, बस हमको आंसर मिलता है, सॉरी स्कोर मिलता है, फीडबैक नहीं मिलता। तो फीडबैक या regular review is very much important and we all are following this in our classroom and this we have borrowed from behaviorism. Okay? Then positive reinforcement, है ना, हम लोग जब बीएड में लेसन प्लानिंग करते हैं, जब हम टीचिंग करते हैं और हम हमको टीचर क्या कहता है कि आपको पुनर्बलन देना है। अगर कक्षा में बच्चे ने अच्छा उत्तर दिया है तो आपको उसको बोलना है कि शाबाश तुमने बहुत अच्छा बताया। अगर आप ऐसा नहीं बोलेंगे तो उसको रीइंफोर्समेंट नहीं मिलेगा और वो डीमोटिवेट हो जाएगा अच्छा बताने के लिए। पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट तो हम सभी को यूज करते हैं और हमें खुद भी अच्छा लगता है सुनने में। The goal of behaviourist teaching methods, तो हुआ क्या अंततोगत्वा इसका लक्ष्य क्या है बिहेवियरिस्ट टीचिंग मेथड का, is to manipulate the environment of a subject. हमको मेनली करना क्या है, हमको हमारा जो सब्जेक्ट है, हमारा जो विषय है, हमारा जो विद्यार्थी है, उसके एनवायरनमेंट को मैनिपुलेट करना है, जोड़ तोड़ करनी एनवायरनमेंट। ऐसे इज एन एफर्ट जिसमें हमारा प्रयास क्या होना चाहिए, change the subject's observable behaviour, ताकि जो हमारा विषय है, जो हमारा विद्यार्थी है, उसका जो बिहेवियर है, जो ऑब्जर्व हो रहा है, उसमें हम चेंज ला सकें। और the role of the teacher, तो शिक्षक का क्या रोल हो जाएगा, शिक्षक की क्या भूमिका हो जाएगी, is to manipulate the environment, हमको वातावरण को मैनिपुलेट करना है इन एन एफर्ट, इस प्रयास के तहत encourage the desired behavioural changes, ताकि हम वांछित व्यवहार जन में परिवर्तन को प्रोत्साहित कर सकें, है ना। कि हम वो एफर्ट करें, उस हिसाब से एफर्ट करें मैनिपुलेट करने का अपने क्लासरूम एनवायरनमेंट को, ताकि हम बच्चे में डिजायर्ड बिहेवियरल चेंजेस को इंकरेज कर सकें, है ना। <clears throat> Sorry. अच्छा, फिर स्ट्रेंथ, शक्ति क्या है, इसके प्लस पॉइंट्स क्या है? प्लस पॉइंट्स क्या? Focuses on observable measurable behaviour. हम सारी बातें Behaviorism की कर रहे हैं, उसमें हमने लर्निंग को एज अ पार्ट पढ़ा है, तो हमारा मेन एम्फेसिस Behaviorism पर है। व्यवहारवाद क्या है, व्यवहारवाद की कौन सी शाखाएँ, व्यवहारवाद का जन्म कहाँ से हुआ, व्यवहारवाद के अनुसार अधिगम क्या है। ठीक है, focuses on observable measurable behaviour, यानी कि इसका मुख्य फोकस किस पर है, वो बिहेवियर जो ऑब्जर्व किया जा सके, प्रेक्षणीय हो, मेजरेबल है, मेजर किए किए जाने योग्य हो, मतलब मापनीय हो, साइंटिफिक एंड रेप्लिकेबल, मतलब हम कह ही रहे हैं वो कि ये पूरा साइंटिफिक है नेचुरल साइंस के हिसाब से। तो जब साइंटिफिक है तो आप उस पर एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट रिसर्च कर सकते हैं, और जब आप एक्सपेरिमेंटल रिसर्च कर सकते हैं तो आप जानते हैं एक्सपेरिमेंटल रिसर्च की मेन खास बात क्या है कि the result of experimental research can be generalised and it can be replicated to. Replicated to का मतलब कि सामा इसी दशा में अगर हम उसी तरीके से एक्सपेरिमेंट करेंगे तो हमको सेम रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, फिर many experiment to support theories, यानी कि हम Behaviorism के पक्ष में देखें तो बहुत सारे प्रयोग हैं जो कि इस थ्योरी को सपोर्ट करते हैं। फिर useful for modifying behaviours in the real world, हम जान रोजमर्रा के भी संसार में बिहेवियर्स को मॉडिफाई करने के लिए इसको ये लाभदायक है, किया जा सकता है। फिर useful applications in therapy, education, parenting and child care. हम जब कंडीशनिंग पढ़ेंगे तो हम इसको वहाँ पे एम्फेसिस करके पढ़ सकते हैं कि हम कंडीशनड तो करते हैं, डी कंडीशनड भी कर सकते हैं, अनकंडीशनड भी कर सकते हैं। जो अनडिजायरेबल बिहेवियर है उसको अनकंडीशनड भी किया जा सकता है, और जो डिजायरेबल बिहेवियर है उसको कंडीशनड करना है। इसीलिए कह रहे हैं कि थेरेपी में, चाइल्ड केयर में, पेरेंटिंग में इसका बहुत रोल है, और Education में तो है ही। फिर weaknesses, as you all know that each coin has two side, है ना, केवल स्ट्रेंथ नहीं हो सकती, कुछ ना कुछ वीकनेस जरूरी है। क्या वीकनेस है? Does not account for biological influences, biology को तो ले ही नहीं रहा है। नेचर नर्चर अगर हम कंट्रोवर्सी की बात करें तो ये सिर्फ और सिर्फ नर्चर पे बात कर रहा है। क्यों? क्योंकि नर्चर हमको कहाँ से मिलना है? एनवायरनमेंट से मिलना है। नेचर का तो कोई रोल नहीं है, तो ये तो संभव नहीं है। बायोलॉजिकल इन्फ्लुएंसेस हैं, आपका इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं, उसको ये कहीं अकाउंट नहीं करता है। फिर does not consider moods, thoughts, feelings, cognition की तो बात ही नहीं है, हमारे मन में क्या चल रहा है उसका कोई बात ही नहीं है, सिर्फ ऑब्जर्वेबल बिहेवियर की बात करता है। तो ये भी इसकी एक बहुत बड़ी कमजोरी है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि हमारा व्यवहार हमारे मूड, थॉट्स और फीलिंग्स से गवर्न होता है। फिर does not explain how other types of learning occurs, यही थोड़ी होती है कंडीशनिंग और डीकंडीशनिंग और अनकंडीशनिंग, यही तो लर्निंग का टाइप नहीं है। लर्निंग तो बहुत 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 कॉम्प्लेक्स चीज है, तो जो दूसरे प्रकार के अधिगम है उनको ये एक्सप्लेन नहीं करता है।
फिर has low ecological validity, ecological validity इसकी कम है। रिडक्शनिस्ट, ये बड़ा मुझे खास पॉइंट इसका लगता है। रिडक्शनिस्ट, और जनरली हम इसका मतलब भी नहीं समझते और बस पढ़ के निकल जाते हैं। रिडक्शनिस्ट, रिडक्शन का मतलब क्या होता है? तोड़ना ना, कम करना, है ना, रिडक्शन। रिडक्शनिस्ट अप्रोच ये कहती है कि कितना भी कॉम्प्लेक्स हमारा बिहेवियर हो उसको टुकड़ों में तोड़ तोड़ कर हम स्टिमुलस रेस्पॉन्स के कंडीशन और एसोसिएशन से जोड़ सकते हैं। ये रिडक्शन, जबकि ऐसा नहीं है, हर व्यवहार आप तोड़ नहीं सकते। फिर इसके दो मुख्य जो इन्होंने इसको माना नहीं, इसकी बुराई की, इसके बुराई इन द सेंस आलोचना की, बुराई शब्द नहीं सही है यहाँ पे। फ्रायड क्या कह रहे हैं? Freud felt that behaviourism failed. वो कह रहे हैं कि व्यवहारवाद तो फेल हो गया। क्यों फेल हुआ? By not accounting for the unconscious mind thought, क्योंकि फ्रायड ने तो सब कुछ अनकॉन्शियस पे कहा है। वो तो कह रहे हैं कि कॉन्शियस तो हम बहुत कम शो करते हैं, सब कुछ तो हमारे अनकॉन्शियस में है। और जो Behaviorism है वो अनकॉन्शियस को लेता ही नहीं, उसने तो मूड, थॉट, फीलिंग, कॉग्निशन को छुआ ही नहीं है, इसलिए Behaviorism फेल्ड। फिर कार्ल रोजर्स क्या कहते हैं, जो कि ह्यूमैनिस्टिक साइकोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने सेल्फ पे बहुत बात की है, आइडियल सेल्फ की ये आ, आ, कल्पना करते हैं। ये कह रहे हैं कि believe that behaviourism was too rigid, बहुत रिजिड है, एंड लिमिटेड, बहुत बहुत संकुचित भी है। क्यों? Failing to take into consideration personal agency, आपका सेल्फ तो वो इंक्लूड ही नहीं कर रहा है, तो फिर बिहेवियर किस काम का, किस बात का। And last but not the least, critical evaluation. हम अगर इसका एक समालोचना करें, एक इसका आलोचनात्मक मूल्यांकन करें, तो क्या कह सकते हैं हम कि डिस्पाइट these criticism, चाहे हम जितनी भी आलोचना Behaviorism की कर लें, Behaviorism has made significant contributions to psychology. इसने मनोविज्ञान में बहुत महत्वपूर्ण इसका योगदान रहा है। क्या क्या योगदान रहा है? These include insights into learning, ने हमको लर्निंग के बारे में बताया, लैंग्वेज डेवलपमेंट, भाषा के विकास के बारे में बताया, मॉरल एंड जेंडर डेवलपमेंट के बारे में भी बताया है, which have all been explained in terms of conditioning. ये सब कुछ learning, language, moral, gender differences conditioning के थ्रू सीखे जा सकते हैं, एक्सप्लेन किए जा सकते हैं, व्याख्या की जा सकती है इनकी। Sorry. Behavior therapy and behavior modification represent one of the major approaches to the treatment of abnormal behavior and are readily used in clinical psychology. Hmm. तो साइकोलॉजी की एक और खास शाखा है जो बहुत पॉपुलर है, क्लिनिकल साइकोलॉजी। उसमें जो एबनॉर्मल बिहेवियर है, अवांछनीय, मतलब नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल से भटक है, हटके है, वो व्यवहार जो होते हैं उनके ट्रीटमेंट में ये बिहेवियर थेरेपी और बिहेवियर मॉडिफिकेशन बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है, और ये सब कुछ हमको Behaviorism से ही मिला है। ठीक है, तो I think I have been successful in incorporating many important points all together to conclude what behaviorism is, what is learning in accordance with behaviorism. Okay, Done from my side. Thank you.